हलो बच्चो हलो टीचर तुम्हारे पास बहुत सारे तस्वीरे दीख रही है नीचे तो अब तुम सबने क्या करना है एक एक तस्वीर यानि इमेज लेनी है और उसका इंग्लिश में नाम बताना है ठीक है नुख्मान मदीहा मायरा अब यहां पर हमार पास कुछ अलग जालो और उसके एंग्लिश में नाम बताओ ठीक है ठीक है पहली बताओ लुख्मान यह टस्वीर मिल्क है मिल्क है उक्ये नेक्स्ट यह अ अमरूप तो नाश्हपती कहते हैं इंग्लिश मेंसे पेर कहते है ठीक है उसके बाद कौन न्हीं है मoffe इंजेक्शन गूड उसके बाद लुख्मान ये तस्वीर एक बच्चा बॉलिंग कर रहा है हाँ इसको थ्रो बोलते हैं बॉल्ट थ्रो कर रहा है ओके नेक्स्ट ये एक आत्मी क्लैट्स कर रहा है क्लैप इसको अप्लॉड भी बोलते हैं ठीक है ये तस्वीर एक लड़का पेंटिंग कर रहा है गूड पेंटिंग ये एक बच्चा जम कर रहा है ये टोमाइटो है तस्वीर एक एपल की है गूड एपल है ये एक रोटी है गूड रोटी है ये एक भालू है भालू इसको पांडा बोलते हैं ये एक तस्वीर माउस की है गूड ये तस्वीर टाइकर की है गूड ये तस्वीर चीटी की है चीटी इसको इंगलिश में एंट बोलते हैं यह तस्वीर एक पेंसिल की है ओके नेक्स्ट यह तस्वीर एक बैसाइकल की है यह तस्वीर एक टेलीपॉन की है बहुत अच्छे यह तस्वीर क्या है एक टेलीपॉन की है गुड तो बच्चो यह सारी तस्वीर जो तुमने अभी नाम बताई क्या एक जैसी है नहीं नहीं तो क्या कर नजर आया तुम्हें इसमे कुछ खाने के चीजे कुछ पीने के चीजे कुछ जानवरों की चीजे कुछ फॉन की चीजे कुछ फॉन की हां ठीक है तो इसमें क्या है अलग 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 चीजें हैं तो क्या हम सबको एक साथ एक ही ग्रूप में रख सकते हैं नहीं हमें क्या करना पड़ेगा उसके अलग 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 इससे बनाएगा तो चलो अब हम सीखते हैं कि इसके अलग अलग इससे किस तरह से कर सकते हैं टीके टीके